Hey everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर Blog और Website में क्या डिफरेंस होता है। चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि आखिर Blog और Website में क्या डिफरेंस होता है। सो गाइज, uh, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं, A blog is a type of website where the content is present in reverse chronological order. अब इसका क्या मतलब हुआ कि Blog में क्या होता है कि जो आपका कंटेंट है वो रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होता है, यानी कि जो Latest चीज है वो सबसे पहले आएगी, राइट। Blog में क्या होगा, Latest चीज सबसे पहले आएगी। तो अगर आप पोस्ट कर रहे हैं, आप कुछ पोस्ट कर रहे हैं और आपने पांच पोस्ट करी, एग्जाम्पल मान के चलते हैं, एक आपने पोस्ट करी बीस तारीख को, फिर इक्कीस तारीख को, फिर बाईस तारीख को और फिर पच्चीस तारीख को, राइट। ये चार पोस्ट आपने करी, तो ये जो ट्वेंटी फिफ्थ, ये जो ट्वेंटी फिफ्थ, अ, डेट को आपने जो पोस्ट करी वो सबसे ऊपर आएगी। This is basically reverse chronological order. तो आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा, इसका मतलब ये होता है, राइट। Then Website में क्या होता है, it is basically static and dynamic nature. यहां पर हमने क्या देखा कि Blog भी जो है वो एक तरीके का Website होता है, बट इसका जो कंटेंट है वो रेगुलरली अपडेट होता रहता है। हम नया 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 content in the form of blog हम यहाँ पर अपडेट करते रहते हैं, नया नया कंटेंट लेकर आते रहते हैं, नई नई पोस्ट बनाते रहते हैं। तो ये सारी चीजें हमारी रेगुलरली अपडेट होती है। वहीं पर अगर हम Website की बात करें तो यहाँ पर अपडेशन नहीं है, राइट। ये किसके फॉर्म में होता है, it is basically in the form of the web pages. ये वेब पेजेस के फॉर्म में होगा और यहाँ पर अपडेशन तो हो सकता है, बट वो अपडेशन इतना रेगुलर या फ्रीक्वेंट नहीं होता है कि रोज आप अपडेट कर रहे हैं, रोज कोई नई चीज डाल रहे हैं, ऐसा नहीं होता, राइट। क्योंकि आप देखते हो Website में कि आज आप किसी Website पे गए, कल उसका क्या कंटेंट बदल गया, ऐसा नहीं होता है, राइट। परसों क्या उसका कंटेंट बदल गया, ऐसा भी नहीं होता। बट अगर आप Blog को रेगुलरली किसी Blog को फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि कल जो पोस्ट हुई थी, फॉर एग्जांपल Digital Marketing का कोई Blog है तो उस पर आपने देखा कि कल जो पोस्ट हुई थी वो इस बात पे हुई थी कि what is Digital Marketing, आज जो ब्लॉग पोस्ट हुई वो इस चीज के ऊपर हुई कि व्हाट इज एसईओ, राइट। फिर कल जो पोस्ट होगी वो इस चीज के ऊपर होगी कि व्हाट इज एसईएम या सर्च इंजन मार्केटिंग क्या है, बेनिफिट्स ऑफ एसईएम, राइट। तो वहां पर क्या होता है, Blog के ऊपर Blog भी टेक्निकली अगर देखा जाए तो Blog भी एक तरीके की Website ही है, बट डिफरेंस क्या है, Blog के कंटेंट जो है वो रेगुलरली अपडेट होता रहता है। वहीं पर Website का कंटेंट जो है स्टैटिक होता है या थोड़ा सा डायनेमिक इन नेचर होता है, बट उसके अपडेट होने की फ्रीक्वेंसी उतनी हाई नहीं होती जितनी की Blog की होती है। अब blog can be on a website और एनी blogging प्लेटफॉर्म, जैसे कि डब्ल्यूपी के ऊपर, राइट, वर्डप्रेस के ऊपर हम Blog बना सकते हैं, या Website के साथ भी हमारा Blog होता है, राइट, Website का पार्ट भी हमारा Blog होता है। और Website तो स्टैंड अलोन चीज है, Website को अगर हम डिफरेंशिएट करें Blog से तो Website एक स्टैंड अलोन चीज है, बट एक एग्जिस्टेंस ये हो सकता है कि Website प्लस Blog हो सकती है, और ये बहुत कॉमन चीज है, आज के टाइम में बहुत कॉमन है। और वही चीज यहाँ पर अगर आप देखोगे ये फोर्थ पॉइंट, तो वही चीज लिखी हुई है, अर्लियर स्टार्टेड एट पर्सनल, मतलब जनरली स्टार्टिंग में क्या था कि लोगों ने जो blogging शुरू करी या जो Blog लिखना शुरू किया वो था हमारा personal, right. Personal in the sense, जैसे मेरे को आ, अगर मैं एग्जांपल के तौर पर मानूं, मुझे Digital Marketing की नॉलेज है तो मैं अपनी नॉलेज को लिखना शुरू कर देता हूँ कि Digital Marketing ये होता है। अगर कोई बंदा है जिसे फोटोग्राफी के बारे में पता है तो फोटोग्राफी के ऊपर Blog लिख देगा कि भाई कौन सा कैमरा उसे ले, लेना चाहिए लोगों को, फोटोग्राफी क्या होती है, राइट। और अगर फोटोग्राफी के बारे में और ज़्यादा सीखना चाहते हो तो कहाँ से सीख सकते हैं, यानी फोटोग्राफी से रिलेटेड बहुत सारा जो स्टफ है, कंटेंट है, वो वो जो है डालना शुरू कर देता था। तो वो बहुत ज़्यादा कमर्शियलाइज्ड नहीं था। स्टार्टिंग की अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा कमर्शियलाइज नहीं था और ना ही बहुत ज़्यादा कंपनीज इसको यूज़ कर रही थी। तो ये सारी चीज़ें इंडिविजुअल लेवल पे थी, पर्सनल लेवल पे थी कि मेरे को कोई चीज़ आती है तो मैंने उसका Blog बना दिया और मैं अपनी इंफॉर्मेशन, अपनी नॉलेज उसके थ्रू शेयर कर रहा हूँ। बट हुआ क्या कि Blog के ऊपर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आने लगा। जब Blog के ऊपर ट्रैफिक आने लगा तब कंपनीज को, एजेंसीज को, ऑर्गेनाइजेशन को ये समझ में आया कि अच्छा Blog तो बहुत पावरफुल चीज़ है, क्योंकि Blog के ऊपर अगर हम कोई इंफॉर्मेशनल कंटेंट डालते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारा भर भर के ट्रैफिक आने लगा। तो अगर लोगों को पकड़ के लाना है तो Website, Website पे तो लोग आएंगे, लेकिन Website क्या हमारे शोरूम की तरह है, राइट, एक शोरूम की तरह है कि लोगों को पता चल जाएगा कि ये कंपनी एग्जिस्ट करती है, सर्विसेज प्रोवाइड करती है। बट क्योंकि ये कंटेंट रेगुलरली अपडेट, अपडेट नहीं हो रहा है, फ्रीक्वेंटली अपडेट नहीं हो रहा है, तो क्या नई चीज के लिए वो हमारी Website के ऊपर बार बार क्यों आएंगे? ये बात समझ में आ रही है आपको कि कंपनीज को क्या लगा कि अरे Blog तो एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर रेगुलर जो है ट्रैफिक आता रहता है, क्योंकि अपडेशन होता रहता है, रोज नया नया कंटेंट पड़ता रहता है, तो रोज ट्रैफिक आता है, ट्रैफिक की भरमार है भाई Blog के ऊपर। बट हमारे पास तो Website है, Blog तो पर्सनल बंदे के पास है, इंडिविजुअल के पास है, राइट। हमारे पास तो Website है। अब Website के ऊपर भर भर के तो ट्रैफिक आ नहीं रहा है, कोई बंदा एक बार आ गया, उसे हमारे बिजनेस के बारे में पता चल गया, हमारी सर्विसेज के बारे में पता चल गया, कुछ प्राइसिंग वगैरह तो वो पता चल गया, कॉन्टैक्ट डिटेल्स अबाउट अस, जो भी हमारे जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है Website का, राइट, उस स्ट्रक्चर के हिसाब से जो भी हमारे बिजनेस की इंफॉर्मेशन है वो पता चल गई। अब कल को फिर हमारी Website के ऊपर क्यों आए, ये क्वेश्चन है, राइट। तो कंपनीज ने क्या कहा, कंपनीज ने कहा कि Website तो चलो अच्छी बात है, हमारे पास Website है, it's a good thing, but साथ ही साथ हम क्या करते हैं, इसके साथ Blog को भी अटैच कर देते हैं, Blog को भी जोड़ देते हैं। तो क्या करेंगे, नया नया ट्रैफिक जो है भर भर के लाएंगे, Blog को फिर रैंक कराएंगे, एसईओ करेंगे, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करेंगे, अपने Blog को रैंक कराएंगे, उससे हम ट्रैफिक जो है खूब सारा ट्रैफिक जो है अपने Blog के ऊपर लाएंगे, फिर वहां से हम अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट जो भी हमारा उस Website के ऊपर लिस्टेड है उसकी तरफ डाइवर्ट करेंगे, राइट। तो समझाने का मतलब यही था या कहने का पॉइंट यही है कि earlier it started as personal, later companies adopted as it drives traffic. उनको समझ में आ गया कि Blog का पोटेंशियल क्या है, क्योंकि जबरदस्त ट्रैफिक लेकर आता है। अगर आपका Blog रैंक हो रहा है, आपने प्रॉपर एसईओ किया है, updation, updation is the most important thing, क्योंकि कंटेंट रेगुलरली अपडेट होता रहता है और जो भी उस निश का है, जैसे मैंने एग्जांपल लिया, अगर मैं फोटोग्राफी के ऊपर Blog लिखता हूँ और दूसरे फोटोग्राफर से फोटोग्राफी सीखना चाहते हैं तो डेफिनेटली उस Blog पोस्ट के ऊपर रेगुलरली आएंगे, रेगुलरली आएंगे। उसके बाद मैं क्या करूंगा, उसके बाद अगर मैं उनको रिकमेंड कर दूंगा भाई ये कैमरा ले लो, तो वो कैमरा भी ले लेंगे। एफिलिएट मार्केटिंग की हम लोगों ने बात करी थी, वो हमसे कैम, वो कैमरा भी ले लेंगे, राइट, जो हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे वहां से हम अर्निंग भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें कंपनी को समझ में आने लगी, ऑर्गेनाइजेशंस को समझ में आने लगी कि हम क्या करें, हम पहले इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, रेगुलर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दें और फिर उसी इंफॉर्मेशन के अराउंड, उसी इंफॉर्मेशन को बेस बना के, फाउंडेशन बना के हम क्या करें, अपने सामान बेचें।
बात क्लियर हुई? तो जैसे अगर कोई होस्टिंग सर्विस है, राइट, कोई होस्टिंग सर्विस है, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं कोई होस्टिंग सर्विस है, उसकी अपनी website है। अब उस होस्टिंग सर्विस ने एक ब्लॉग शुरू किया जिसमें वो वो बता रही है, होस्टिंग सर्विस की जो कंपनी है वो बता रही है कि आप ब्लॉग किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं या आप ऑनलाइन किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं, तो उसमें वो कंटेंट दे रहा है। अब जब ऑनलाइन अर्निंग, अर्निंग करने वाले जो लोग हैं वो लोग जो हैं वो उस ब्लॉग के ऊपर आएंगे, वो ट्रैफिक उस ब्लॉग के ऊपर आएगा। अब जब वो ऑनलाइन अर्निंग समझेंगे कि ऑनलाइन अर्निंग क्या होती है, blogging क्या होती है, किस तरीके से हम ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, किस तरीके से ब्लॉग बना सकते हैं, तो उनको होस्टिंग की भी जरूरत पड़ेगी। अब वो वहीं से होस्टिंग ले लेंगे क्योंकि हमारी रिकमेंडेशन है, राइट, हमारी ही website है, हमारा ही ब्लॉग है, राइट, तो हम उनको होस्टिंग जो है, अपनी होस्टिंग जो है उसमें जो हम ब्लॉग कंटेंट लिखेंगे, जो भी कंटेंट हम लिखेंगे उसमें घुमा फिरा के हम अपनी होस्टिंग की भी बात करते रहेंगे। बात समझ में आई? तो इस तरीके से जो आ, जो कंपनीज हैं उन्होंने इस पावर को, इस ये जो इंटीग्रल पावर है, राइट, मिला के जो पावर बनती है website और ब्लॉग की, इसको उन्होंने समझा और इसको यूटिलाइज करना शुरू किया और अपने बिजनेसेस को ग्रो करना शुरू किया। बट शुरुआत में क्या था कि ये केवल और केवल पर्सनल लेवल पे ही स्टार्ट हुआ था। As content is not updated regularly, hence informational approach is less. वही जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, यहाँ पर क्या है, इंफॉर्मेशनल अप्रोच कम है। तो मोटे-मोटे तौर पे देखा जाए तो टेक्निकली, टेक्निकली बहुत ज्यादा फर्क नहीं है आ, website और ब्लॉग में, बट क्योंकि कंटेंट की अगर हम बात करें भाई, क्योंकि इंटरनेट के ऊपर content is everything, right, content is everything. तो जो कंटेंट website के ऊपर है वो इंफॉर्मेटिव कंटेंट नहीं है, राइट, वो उतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं देता है, राइट, राइट, लर्निंग नहीं प्रोवाइड करता है हमको, कुछ सिखाता नहीं हमें हमें। यहाँ पर केवल क्या हो रहा है, यहाँ पर केवल website जिस भी कंपनी की उसकी इंफॉर्मेशन मिलती है। यहाँ पर ब्लॉग में क्या होता है, this is basically a informative resource, जहां पर इंफॉर्मेशन भरी हुई, राइट। तो गाइज ये एक बेसिक सी डिफरेंस है जिस हम लोगों ने इस पर्टिकुलर वीडियो में समझने की कोशिश करी। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.